Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस महत्वपूर्ण लेक्चर में हम 4 मई 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो आप इस पूरे लेक्चर को लास्ट तक जरूर देखिएगा। पहला क्वेश्चन है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत की रैंक क्या है? तो अभी हाल ही में वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 जारी किया गया है। इसमें भारत की रैंक है 161। तो यह इंडेक्स रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा जारी किया जाता है और यह पेरिस में स्थित है और पेरिस जो है फ्रांस की राजधानी है। तो यह एक अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी और गैर लाभकारी संगठन है जिसके द्वारा यह इंडेक्स जारी किया जाता है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में 180 देशों को शामिल किया जाता है और 2022 में भारत की रैंक थी 150। अब उससे खराब प्रदर्शन किया है 2023 में भारत की मीडिया ने और 2023 में भारत की रैंक 161 हो गई है। दोस्तों, अब हम जानते हैं टॉप 10 कंट्री कौन है जिनका शानदार प्रदर्शन रहा है। तो नॉर्वे पहले स्थान पर, आयरलैंड दूसरे, डेनमार्क तीसरे और स्वीडन चौथे, फिनलैंड पांचवें, नीदरलैंड छठे नंबर पर है, लिथुआनिया सातवें नंबर पर है, आठवें नंबर पर है एस्टोनिया, नौवें नंबर पर पुर्तगाल और दसवें नंबर पर है ईस्ट तिमोर। दोस्तों, बॉटम 10 कंट्रीज की बात तो एक सौ इकहत्तरवें नंबर पर है बहरीन, क्यूबा एक सौ बहत्तरवें, एक सौ तिहत्तरवें पे म्यांमार है, इरिट्रिया एक सौ चौहत्तरवें, एक सौ पचहत्तर पर सीरिया है, तुर्कमेनिस्तान 176 पर, ईरान 177 पर, वियतनाम 178 पर। चाइना की रैंक आप देखिएगा कितनी है, एक सौ उन्यासी है और फिर 180 रैंक है नॉर्थ कोरिया की। यानी नॉर्थ कोरिया की जो मीडिया है वो पूरी तरह से सरकार के कंट्रोल में है। दोस्तों, प्रमुख देशों की रैंकों की बात करें तो अमेरिका की जो रैंक है वो है 45, रूस की रैंक है 164, फ्रांस की रैंक है 24, पाकिस्तान की रैंक है 150 और यूनाइटेड किंगडम की जो रैंक है वो है 26। दोस्तों, आप इस लेक्चर को लास्ट तक जरूर देखिएगा। लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा लें जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। लेक्चर पसंद आता है तो आप इसे लाइक करें, शेयर भी करें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? तो world press freedom day celebrate किया जाता है हर साल 3 मई को। साल उन्नीस सौ तिरानवे में 3 मई को संयुक्त राष्ट्र की महासभा ने पहली बार विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाने का फैसला किया था। 2023 की थीम याद रखिएगा, shaping a future of right, freedom of expression for a driver for other all human rights. इसका उद्देश्य है प्रेस की स्वतंत्रता के महत्व के बारे में लोगों में जागरूकता बढ़ाना। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाने का जो प्रस्ताव है वो उन्नीस सौ इक्यानवे में जो यूनेस्को का सम्मेलन हुआ था उसमें दिया गया था इसका प्रस्ताव।
महत्वपूर्ण फैक्ट डिस्कस करते हैं दोस्तों, 2 मई को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो विश्व अस्थमा दिवस मनाया जाता है 2 मई को। तो इस दिवस को भी आप नोट कर सकते हैं। थीम है इसकी अस्थमा केयर फॉर ऑल। वैश्विक स्तर पर अस्थमा के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए विश्व अस्थमा दिवस मनाया जाता है। फेफड़ों से रिलेटेड ये बीमारी होती है। विश्व अस्थमा दिवस पहली बार उन्नीस में मनाया गया था। मई माह में अब तक मनाए गए प्रमुख दिवस कौन है? अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस 1 मई को, महाराष्ट्र दिवस 1 मई को, गुजरात दिवस 1 मई को, इसके अलावा विश्व टूना दिवस 2 मई को मनाया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट डे हैं। दक्षिणी वायु कमान के air officer commanding in chief कौन बने हैं? तो बालकृष्णन मणिकांतन जो हैं वो दक्षिणी वायु कमान के air officer commanding in chief बने हैं। तो एयर मार्शल बालकृष्णन मणिकांतन ने 1 मई 2023 को दक्षिणी वायु कमान के air officer commanding in chief के रूप में पदभार ग्रहण किया है। दोस्तों, जो बालकृष्णन जी हैं वो अति विशिष्ट सेवा मेडल और वायुसेना मेडल से भी सम्मानित हैं। भारतीय वायुसेना की बात करें तो इसकी स्थापना 26 जनवरी 1950 को हुई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है और एयर चीफ मार्शल हैं विवेक राम चौधरी। हाल ही में की गई महत्वपूर्ण नियुक्तियां डिस्कस करते हैं तो ए के मोहंती परमाणु ऊर्जा आयोग के अभी हाल ही में नए अध्यक्ष बने हैं। Rajneesh Karnataka bank of India के प्रबंध निदेशक और सीईओ बने हैं। सिद्धार्थ मोहंती जून 2024 तक के लिए एलआईसी के चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं। पंकज सिंह साइकिलिंग महासंघ के अध्यक्ष चुने गए हैं। नैसकॉम ने अनंत माहेश्वरी को नया चेयरपर्सन नियुक्त किया है और स्टार स्पोर्ट्स ने ऋषभ पंत को अपना ब्रांड एम्बेसडर अभी हाल ही में बनाया है। किस राज्य में पिछड़ा वर्ग सर्वेक्षण शुरू हुआ है? तो अभी हाल ही में ओडिशा में पिछड़ा वर्ग सर्वेक्षण शुरू हुआ है और बिहार के बाद ओडिशा दूसरा राज्य बना है जो इस प्रकार की गणना कर रहा है। देखिए दोस्तों, जातिगत जनगणना है जो बिहार में शुरू की गई है, उसके बाद उड़ीसा में ओबीसी सर्वेक्षण शुरू किया गया है। तो यह सर्वेक्षण 1 मई 2023 को पूरे उड़ीसा में शुरू किया गया है। यह उड़ीसा राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग द्वारा ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम से आयोजित किया जाएगा। यह राज्य के सभी 314 ब्लॉकों और 114 शहरी स्थानीय निकायों में किया जाएगा। उड़ीसा में जो 208 ओबीसी समुदाय हैं उनकी सामाजिक स्थिति देखी जाएगी और उनकी शैक्षणिक स्थिति भी देखी जाएगी। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट डिस्कस करते हैं तो 102वां संविधान संशोधन अधिनियम 2018 राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा प्रदान करता है। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? तो उनका नाम है हंसराज गंगाराम अहीर। उड़ीसा की बात आई है तो उड़ीसा फुटबॉल क्लब ने बेंगलुरु फुटबॉल क्लब को 2-1 से हराकर अभी हाल ही में हीरो सुपर कप 2023 का खिताब जीता है। उड़ीसा का जो भुवनेश्वर शहर है वो जून में 2023 इंटर कॉन्टिनेंटल कप की मेजबानी करेगा और ये फुटबॉल से रिलेटेड कब होगा। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? एक अप्रैल को मनाया जाता है। भारत का पहला एग्री चैटबॉट अमा क्रोसाई उड़ीसा में अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है। उड़ीसा के मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक हैं और गणेशी लाल यहाँ के गवर्नर हैं। अप्रैल 2023 के लिए जीएसटी राजस्व संग्रह कितना हुआ है? यानी दोस्तों अप्रैल 2023 में जीएसटी का कितना कलेक्शन हुआ है? आंसर हो जाएगा इसका एक दशमलव आठ सात लाख करोड़। अप्रैल 2023 के महीने में जीएसटी जो कलेक्शन है वो एक लाख सतासी हजार पैंतीस करोड़ रुपए हुआ है। यह जीएसटी राजस्व संग्रह का अब तक का सबसे बड़ा कलेक्शन है। जीएसटी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों इसको बोला जाता है गुड्स एंड सर्विस टैक्स। तो इसको सबसे पहले फ्रांस में लागू किया गया था और भारत का जो जीएसटी है वो कनाडा के मॉडल पर आधारित है। भारत में जीएसटी विजय केलकर समिति की सिफारिश के आधार पर लागू किया गया था। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो किसी स्टेट का एग्जाम हो या फिर एसएससी बैंकिंग कोई भी एग्जाम हो, तो उसके लिए मॉक टेस्ट हमारे ऐप पर उपलब्ध है। आप वो उनको ज्वाइन करिएगा। हिंदी अंग्रेजी दोनों माध्यम में है। और दोस्तों अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो मेरा कूपन कोड यूज करिएगा पी एस हंड्रेड, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। Daily current affairs का PDF आपको दो जगह मिलेगा। एक मिलेगा दोस्तों हमारे ऐप पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल पर, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो वहां से आप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर आपको PDF मिल जाएगा। भारत सरकार ने कितने मैसेंजर मोबाइल ऐप को ब्लॉक कर दिया है? तो अभी हाल ही में भारत सरकार के द्वारा चौदह मैसेंजर मोबाइल ऐप को ब्लॉक किया गया है। तो भारत सरकार ने आतंक फैलाने के लिए जम्मू कश्मीर में व्यापक रूप से उपयोग किए जाने वाले चौदह मैसेंजर मोबाइल एप्लीकेशन को अभी हाल ही में ब्लॉक किया है। यानी ये जो चौदह मैसेंजर मोबाइल एप्लीकेशन थे ये जम्मू कश्मीर में आतंक फैलाने का काम कर रहे थे, तो सरकार ने इनकी निगरानी की और फिर इन्हें अब ब्लॉक कर दिया गया है। इनमें कुछ नाम हैं दोस्तों इन मोबाइल एप्लीकेशन के, जैसे क्रॉय, क्रॉयप बाइजर, एनिग्मा, सेफ स्विस, बिक्रमे, मीडिया फायर, ब्रियर, बीचैट, नंदबॉक्स, कॉनियान और I M O, element, second line, जांगी और थ्रेमा। तो ये कुछ मोबाइल ऐप हैं जिनको ब्लॉक किया गया है। दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट डिस्कस करते हैं। तो इन ऐप को जो प्रतिबंधित किया गया है वो किया गया है प्रतिबंध सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 की धारा उनहत्तर ए के तहत। मोबाइल ऐप की बात आई है, पोर्टल की बात आई है, तो कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने अभी हाल ही में साथी पोर्टल और मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है। सिटी यूनियन बैंक ने भारत का पहला वॉइस बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण बैंकिंग ऐप अभी हाल ही में लॉन्च किया है। सर्बानंद सोनोवाल ने सागर सेतु मोबाइल ऐप को अभी हाल ही में लॉन्च किया है।
पीएम मोदी ने call before you dig app को भी अभी हाल ही में लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यायमूर्ति टी एस शिवगनानम किस उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बने हैं? तो वह दोस्तों कलकत्ता उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बने हैं। तो सरकार ने अभी हाल ही में ऑफिशियली तौर पर न्यायमूर्ति टी एस शिवगनानम को कलकत्ता उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया है। दोस्तों मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति जी के द्वारा इसकी नियुक्ति की जाती है और राज्यपाल जी के द्वारा इनको शपथ दिलाई जाती है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कलकत्ता उच्च न्यायालय की बात करें तो यह भारत के सबसे पुराने और सबसे प्रतिष्ठित उच्च न्यायालयों में से एक है। इसकी स्थापना अठारह में की गई थी अंग्रेजों के समय। कलकत्ता उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत पश्चिम बंगाल राज्य और केंद्र शासित प्रदेश अंडमान और निकोबार द्वीप समूह आता है। इसके अलावा दोस्तों याद रखिएगा, अभी हाल ही में अपरेश कुमार सिंह को त्रिपुरा हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश भी नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत किस देश को तेज गश्ती पोत और लैंडिंग क्राफ्ट सौंपेगा? तो अभी हाल ही में भारत ने मालदीव को तेज गश्ती पोत और लैंडिंग क्राफ्ट सौंपने का फैसला किया है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। तो अभी हाल ही में रक्षा मंत्री जो हैं वो एक मई से तीन मई तक मालदीव की यात्रा पर गए थे और उन्होंने मालदीव को उपहार के लिए तेज गश्ती पोत और एक लैंडिंग क्राफ्ट सौंपा है। इससे क्या होगा कि भारत और मालदीव के बीच में जो संबंध है वो और मजबूत होंगे। मालदीव के बारे में बात करें तो कैपिटल इसकी माले है, राष्ट्रपति हैं इब्राहिम मोहम्मद सोलेह और ऑफिशियल यहाँ का जो रिलीजन है वो है इस्लाम। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं मालदीव की लोकेशन। अगर हम इंडिया के साउथ में जाएंगे तो आपको मालदीव दिखाई देगा। छोटे छोटे से द्वीप हैं और ये एशिया महाद्वीप का क्षेत्रफल की दृष्टि से और इसके अलावा जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवीएम ड्राइवर को किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने डेवलप किया है? तो अभी हाल ही में आईआईटी मद्रास के जो रिसर्चर्स हैं उनके द्वारा जीवीएम ड्राइवर को डेवलप किया गया है। तो आईआईटी मद्रास के शोधकर्ताओं ने मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी में कैंसर पैदा करने वाले ट्यूमर का पता लगाने के लिए जीवीएम ड्राइवर नामक एक मशीन लर्निंग आधारित कंप्यूटेशनल टूल विकसित किया है। दोस्तों यह मशीन ग्लियोब्लास्टोमा, जो कि एक तेजी से बढ़ता हुआ ट्यूमर होता है, उसकी पहचान करने में सक्षम है। ग्लियोब्लास्टोमा जो है वो फोर्थ ट्यूमर है, यानी फोर्थ स्टेज का ट्यूमर है और एक तेजी से बढ़ने वाला ट्यूमर है जो मस्तिष्क या रीढ़ की हड्डी में होता है। दोस्तों अरुण मणिलाल गांधी का हाल ही में निधन हो गया है। वह कौन थे? तो वह एक ऑथर भी थे, इसके अलावा सामाजिक राजनीतिक कार्यकर्ता भी थे। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी बी और सी। तो महात्मा गांधी के पोते रहे हैं कौन? अरुण मणिलाल गांधी। तो उनका 2 मई 2023 को निधन हो गया है। वह भारतीय अमेरिकी लेखक, सामाजिक राजनीतिक कार्यकर्ता थे। उनके पिता कौन थे? मणिलाल गांधी। और मणिलाल गांधी के पिता कौन थे? महात्मा गांधी।
दोस्तों एक और निधन आप नोट करिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट निधन है, रणजीत गुहा। वो कौन थे? तो वो एक इतिहासकार थे। उनका अभी हाल ही में यूरोपीय देश ऑस्ट्रिया में निधन हो गया है। उनकी एक पुस्तक आप याद रखिएगा, पुस्तक का नाम है औपनिवेशिक भारत में किसान विद्रोह के प्राथमिक पहलू। चलिए अब करते हैं कल के Current Affairs का रिवीजन, फिर इसके बाद जनरल नॉलेज के पिटारे को डिस्कस करेंगे और लास्ट में पूछेंगे आपसे क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। कल का पहला क्वेश्चन था, सत्रहवें विश्व पुरुष शतरंज चैंपियन कौन बने हैं? डिंग लिरेन बने हैं, ये चाइना के हैं। पराग्वे के नए राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? Santiago Pena. Bank of India के एमडी और सीईओ कौन बने हैं? रजनीश कर्नाटक। किस देश के राष्ट्रपति ने अपना संविधान फिर से लिखने के लिए जनमत संग्रह हासिल किया है? उज्बेकिस्तान ने। मेराज अहमद खान और गनेमा सेंखो ने आईएसएसएफ विश्व कप शॉटगन में कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड मेडल जीता है। आसियान भारत समुद्री अभ्यास किस देश में आयोजित किया जाएगा? सिंगापुर में। गुजरात और महाराष्ट्र का तिरसठवां स्थापना दिवस कब मनाया गया है? एक मई को। किस देश के उच्चायोग ने कारगिल में परियोजना के लिए अनुदान की घोषणा की है? ऑस्ट्रेलिया ने। किस अभिनेत्री को लेनीज के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में साइन किया गया है? आथिया शेट्टी को। आयुष्मान भारत दिवस कब मनाया जाता है? 30 अप्रैल को। आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में हम डिस्कस करेंगे विभिन्न खेल और उनके खेल परिसर। तो tennis, badminton, netball, handball, volleyball, squash, kho kho और कबड्डी के खेल परिसर को, यानी जहां ये खेला जाता है उसको क्या बोला जाता है? तो उसे कोर्ट बोला जाता है। बेसबॉल के खेल परिसर को डायमंड बोला जाता है। स्केटिंग और मुक्केबाजी के खेल परिसर को रिंग, गोल्फ के कोर्स, तैराकी के खेल परिसर को पूल बोला जाता है और बाउलिंग के खेल परिसर को एली बोला जाता है। जूडो, कराटे और ताइक्वांडो के खेल परिसर को मैट बोला जाता है। घुड़सवारी के खेल परिसर को बोला जाता है एरिना। साइकिलिंग के खेल परिसर को बोला जाता है बेलोड्रम और पोलो, फुटबॉल और हॉकी के खेल परिसर को बोला जाता है फील्ड और टेबल टेनिस के खेल परिसर को बोला जाता है बोर्ड। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट कर लें आप इन्हें। आपसे पूछा जा रहा है महत्वपूर्ण क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। लेक्चर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक जरूर करिएगा। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत की रैंक क्या है? तो जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।